tgt pgt practice set के आज के अंक में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 101 नंबर क्वेश्चन से शुरू करेंगे। तो 101 नंबर क्वेश्चन है, स्तनपायी भ्रूण की भ्रूण बाह्य झिल्ली उल्ब किससे बनती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, सोचिए और बताइए। देखिए, इसके पहले के सभी क्वेश्चन पिछले वीडियोस में हो चुके हैं। आज 101 नंबर से लास्ट तक यानी 125 तक जाएंगे, तो सोचिए और बताइए। आंसर बताते बताते वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो इसका आंसर सही होगा सी, बाह्य त्वचा एवं मध्य जन स्तर। आपको बता दें, जो स्तनधारी होते हैं या स्तनपायी भ्रूण की भ्रूण बाह्य झिल्ली उल्ब बाह्य जनन स्तर और मध्य जनन स्तर की बनी होती है और यह एक अतिरिक्त भ्रूणी झिल्ली होती है, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन होती है, जो अंदर की ओर बाह्य त्वचीय उत्पत्ति वाली एमनियोजेनिक कोशिकाओं तथा बाहर की ओर सोमैटोप्लूरिक झिल्ली के द्वारा बनी हुई होती है। और अगर इसका कार्य पूछा जाए तो भ्रूण को बाहरी आघातों से बचाती है और भ्रूण को तापमान, जो भ्रूण का तापमान होता है उसका नियमन करती है और भ्रूण को सूखने से भी बचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सगर्भता को बनाए रखने के लिए अपरा कौन से हार्मोन स्रावित करती है? देखिए, सगर्भता पर मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, अपरा पर फुल वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो जाकर के देख सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। फिलहाल इसमें आंसर आपको बताना है कि कौन सा सही होगा। तो आंसर सही होगा इसमें से पहला H C G H P L progesterone oestrogen, यानी अपरा भ्रूण तथा मां के गर्भाशय भित्ति के बीच पदार्थों का आदान प्रदान करने की संरचना होती है एक, और यह अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह से कार्य करती है। और ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिक यानी H C G human chorionic gonadotropic hormone progesterone स्रावित करने के लिए कार्पस ल्यूटियम को उत्तेजित करती है और ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन का स्रावण भी करती है, ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन और प्रोजेस्ट्रॉन तथा एस्ट्रोजन भ्रूणीय वृद्धि को अवलंबन भी देती है। तो ये पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, शुक्राणुजन एवं शुक्राणुयन में क्या अंतर है? सोचिए और बताइए, बड़े बड़े से ऑप्शन दिए गए हैं, आंसर बताना है शुक्राणुजन एवं शुक्राणुयन में क्या अंतर है।
देखिए, शुक्राणु जनन पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। यानी स्पर्मेटोजेनेसिस, ऊजेनेसिस सब पर वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो जाकर के चित्र सहित समझ सकते हैं। फिलहाल इसमें आंसर सही होगा डी, शुक्राणु जनन में शुक्राणु बनते हैं, जबकि शुक्राणयन में शुक्राणुओं का सर्टोली कोशिकाओं से शुक्राणु में नलिकाओं की गुहिका में मोचन होता है। तो इस प्रकार से इसमें डी सही हो जाएगा। और शुक्र कायांतरण यानी स्पर्मेयोजेनेसिस होती है या स्पर्मेटोजेनेसिस कहलाती है, और इसमें विभिन्न कायांतरण वाले स्टेप शामिल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भ निरोधक सहेली क्या करती है? गर्भ निरोधक सहेली, तो आंसर सही होगा इसमें से सी, गर्भाशय में एस्ट्रोजन ग्राही को अवरुद्ध करती है और अंडों के रोपण को रोकती भी है। और यह एक प्रकार की छोटी गोली होती है जो पहले तीन सप्ताह में दो बार, लेकिन बाद में सप्ताह में एक बार ली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलिएट्स अन्य सभी प्रोटोजोअन्स से किस प्रकार भिन्न हैं? जो सिलिएट्स होते हैं वे अन्य सभी प्रोटोजोअन्स से किस तरह से भिन्न होते हैं, किस तरह से अलग होते हैं, यानी अंतर बताना उनमें क्या होता है। सोचिए और बताइए। तो आंसर सही होगा इनमें से दो प्रकार के केंद्रक होते हैं, लास्ट वाला डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेलामेन ऊतक पाया जाता है। बेलामेन ऊतक किसमें पाया जाता है? अब स्तंभ मूल में, प्रॉप मूल में, अधिपादप की लटकती जड़ में, श्वसन मूल में। एक ऑप्शन सही है। बेलामेन ऊतक किसमें पाया जाता है? यदि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। आंसर सही होगा सी, अधिपादप की लटकती जड़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक परजीवी शैवाल है? निम्नलिखित में से कौन एक परजीवी शैवाल है? परजीवी शैवाल का नाम बताना है। तो इसका आंसर सही होगा बी, सेफेल्यूरास। और सेफेल्यूरास एक परजीवी शैवाल है, पैरासिटिक एल्गी है, जो चाय के पौधों पर परजीवी होती है और यह चाय पर लाल किट रोग यानी रेड रस्ट ऑफ टी उत्पन्न करता है, जिससे चाय उद्योग को भारी हानि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदिकाकरण मृदा संरक्षण की प्रभावी क्रियाविधि है। सोचिए और बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा, किस क्षेत्र के लिए वेदिकाकरण प्रभावी क्रियाविधि है और किस लिए होती है? तो मृदा संरक्षण के लिए।
तो आंसर सही होगा इसमें से बी, पहाड़ी क्षेत्र के लिए। यानी वेदिकाकरण मृदा संरक्षण की प्रमुख विधि होती है और इस विधि के द्वारा पहाड़ों से तेज गति से बहने वाले जल को रोककर मृदा संरक्षण के साथ ही साथ फसलों का उत्पादन भी किया जाता है। और इसकी संरचना देखने में सीढ़ी जैसे होती है, जैसे सीढ़ी होती है, इसीलिए इसे सीढ़ीदार या फिर वेदिकाकरण कहा जाता है। और यह प्रक्रिया पहाड़ों व पहाड़ियों वाले क्षेत्रों में अपनाई जाती है, जिससे मृदा कटाव कम होगा और मृदा में उपस्थित तत्व मृदा में बने रहने के कारण फसलों को लाभ भी होता रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युक्तांकपी पुंकेसर पाया जाता है। युक्त कापी पुंकेसर किसमें पाया जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, किस कुल में पाया जाता है बताना है। तो इसका आंसर सही होगा पहला, कंपोजिटी कुल में पाया जाता है। और कंपोजिटी कुल में किसमें? तो सूर्यमुखी और गेंदा में, इसमें आदि में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में क्रेब्स चक्र का स्थल है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, सोचिए और बताइए कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। कोशिका में क्रेब्स चक्र का स्थल है, कौन सा होगा? Cytoplasm, chloroplast, mitochondria, endoplasmic reticulum. चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, एक ऑप्शन इसमें से सही है। सोचिए और बताइए कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। कोशिका में क्रेब्स चक्र का स्थल है, तो क्रेब्स चक्र माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत होता है, यानी ऑप्शन सही होगा इसमें से सी। और आपको बता दें कि इस क्रिया की खोज क्रेब्स ने सन 1937 में की थी। क्रेब्स चक्र की खोज क्रेब्स ने 1937 में की थी और इस क्रिया में कई अभिक्रियाओं की एक श्रृंखला या चेन के बाद एसिटिल कोएंजाइम का पूर्ण ऑक्सीकरण एक चक्र में होता है और यह पूरी क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होती है, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। और क्रेब्स चक्र के सभी विकर माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में उपस्थित होते हैं, सभी एंजाइम पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्तर पर संकटापन्न पक्षी प्रजाति है। विश्व स्तर पर संकटापन्न पक्षी प्रजाति का नाम बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, मोर, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जंगली कौवा, तीतर। कौन सा ऑप्शन सही होगा?
तो इसका ऑप्शन सही होगा बी, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। आपको बता दें कि भारत में इसके शिकार पर प्रतिबंध है। हाल ही में भारत सरकार द्वारा इसके संरक्षण पर 108.25 करोड़ रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया है और यह पक्षी उड़ने वाला सबसे भारी पक्षियों में से एक है। जितने पक्षी उड़ते हैं उनमें सबसे भारी पक्षी उड़ने वाला, और यह शुतुरमुर्ग की भांति दिखता है, जैसे शुतुरमुर्ग दिखाई देता है बिल्कुल उसी तरीके का दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन का प्रतिशत है। रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन का प्रतिशत क्या होता है? अगर आप लोग रंध्र पर वीडियो देखना चाहते हैं, स्टोमेटा पर वीडियो देखना चाहते हैं, वाष्पोत्सर्जन पर देखना चाहते हैं, सब पर वीडियो अलग-अलग चित्र सही समझाया है, अपलोडेड है मेरे चैनल में, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिलहाल इसका आंसर सही होगा सी, 80 से 90 प्रतिशत रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोनोस्पोरिक प्रकार के भ्रूण कोश का विकास किसमें होता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और बताना है मोनोस्पोरिक प्रकार के भ्रूणकोश का विकास किसमें होता है। सोचिए और बताइए कि किसमें होगा। आपको बता दें कि मोनोस्पोरिक भ्रूणकोश एक ऐसा भ्रूणकोश होता है जिसके विकास में से चार में से केवल एक बीजाणु भाग लेता है। यानी मोनोस्पोरिक भ्रूणकोश के विकास में चार में से केवल एक बीजाणु भाग लेता है और यह दो प्रकार का होता है, पॉलीगोनम प्रकार का भ्रूण और दूसरा है ऑइनोथीरा प्रकार का भ्रूणकोश। तो इसमें आंसर सही होगा पॉलीगोनम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालाबों में पादप प्लवक कार्य करते हैं, किस रूप में कार्य करते हैं? जो तालाब होते हैं, पॉन्ड्स होते हैं, उसमें पादप प्लवक कार्य करते हैं। सोचिए और बताइए। तो इसका आंसर सही होगा पहला, उत्पादों के रूप में, एड ए प्रोड्यूसर के रूप में, as a producer. Next question है, क्लोरोफिल का अंगभूत इनमें से कौन सा है? अंगभूत इनमें से कौन सा है बताना है। M G, Z N, M N, F E, कौन सा होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो आपको बता दें कि हरित लवक जो होता है, हरित लवक हरे रंग के वर्णक होते हैं और इनकी खोज सिम्पर नामक वैज्ञानिक ने की थी। अगर आप लोग हरित लवक पर वीडियो देखना चाहते हैं, क्लोरोप्लास्ट पर देखना चाहते हैं, तो चैनल में अपलोडेड है, सभी कोशिकांगों पर अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और इनमें से हरे रंग का वर्णक पर्णहरिम होता है। हरे रंग का वर्णक क्या है? पर्णहरिम, जो हरित लवक में पाया जाता है। और इसी कारण जो पत्तियां होती हैं, पौधे होते हैं, वो हरे हरे दिखाई देते हैं। और इनमें थैलेक्वाइड के ढेर को ग्रेनम कहा जाता है। जो थैलेक्वाइड के ढेर होते हैं उसे क्या कहते हैं? ग्रेनम कहते हैं। तो मैग्नीशियम जो है पर्णहरिम की संरचनात्मक इकाई होती है, जो मैग्नीशियम है, इसका मतलब आंसर इसमें से होगा एमजी, पर्णहरिम की संरचनात्मक इकाई या अंगभूत इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैगस तंत्रिका होती है। वैगस तंत्रिका क्या होती है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और बताना है वैगस तंत्रिका होती है। तो आंसर सही होगा इसमें से सी, दसवीं कपाली तंत्रिका वैगस तंत्रिका कहलाती है और यह सबसे बड़ी क्रेनियल नर्व होती है, सबसे बड़ी क्रेनियल नर्व, और यह भी मिश्रित होती है, मिक्स्ड होती है और मेड्यूला के पार्श्व में स्थित होती है। जो मेड्यूला होता है उसके बगल में स्थित होती है और इसके चालक तंतु वायु मार्गों, फेफड़ों, ग्रासनली, हृदय, आमाशय, आंत, पित्ताशय आदि को जाते हैं और संवेदी तंतु लगभग इन्हीं सब अंगों से संवेदनाओं को मेडुला तथा पोन्स में लाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेटोसिस्ट पाई जाती है। स्टेटोसिस्ट किसमें पाई जाती है? देखिए, अगर मेरे चैनल से आप लोगों ने ओबेलिया वाला lecture देखा होगा तो उसमें मैंने अच्छे से समझाया था कि स्टेटोसिस्ट ओबेलिया में पाई जाती है। अगर आप लोगों ने ओबेलिया का lecture नहीं देखा है तो जाकर के देख लीजिए, चित्र सहित मैंने समझाया हुआ है। और स्टेटोसिस्ट एक संवेदी अंग होता है जो शरीर का संतुलन बनाने का कार्य करता है या संतुलन बनाने में मदद करता है। या कुछ जलीय आकशेरुकियों जैसे निडेरियन है, एकाइनोडर्मेट है, सिफेलोपोड है, क्रिस्टेशियंस हैं आदि में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकाइनोडर्म या सलयुक्त जीवों के प्लूटस लार्वा की विशेषता है। प्लूटस लार्वा की विशेषता क्या होती है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, सोचिए और बताइए कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें ऑप्शन सही होगा डी, उपरोक्त में से कोई सही नहीं है। आपको बता दें कि प्लूटस लार्वा जो कि कुछ इकाइनोडर्म में पाया जाता है, उपरोक्त में से किसी का लक्षण नहीं है। इकाइनोडर्म संघ या इकाइनोडर्मेटा संघ के वर्ग इकाइनाइडिया के जंतुओं जैसे कौन सा जंतु, इकाइनस में पाई जाती है ये, और इसका चबाने का अंग होता है। यह अंग चलन में भी सहायता करता है। इसका आकार ला अरस्तु की लालटेन जैसा होता है, इसीलिए इसे अरस्तु की लालटेन भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरती के आरंभ में जो पहला जीवन रूप विकसित हुआ था वह कहलाता है। जब धरती प्रारंभ हुई थी, शुरुआत हुई थी, तो पहला जीवन रूप जो विकसित हुआ उसे क्या कहा जाता है? आपको बता दें कि धरती के आरंभ में पहला जीवन रूप संभवतः 4.2 अरब पहले, 4.2 अरब पहले यदि यह आदि पृथ्वी के जल में कोलाइडी रूप में विकसित हुआ था, कोलाइडी रूप में, जिन्हें ओपेरियन ने या ओपेरैन ने कोएसरवेट्स नाम दिया था, इसीलिए इन्हें पूर्वजीवी संरचनाएं कहा जाता है। और पूर्वजीवी को प्रीबायोटिक स्ट्रक्चर या प्रोटोबियंट या प्रोटोसेल्स कहा जाता है। तो इसमें आंसर सही होगा सी, प्रोटोबियंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोज का पाचन किस जगह से प्रारंभ होता है? मुख गुहा से, आमाशय से, छोटी आंत से, इनमें से कोई नहीं। ग्लूकोज का पाचन कहां से प्रारंभ होता है पूछा गया है, सोचिए और बताइए। तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, ग्लूकोज का पाचन मुख गुहा अथवा बक्कल कैविटी से प्रारंभ होता है और विभिन्न प्रवस्थाओं से गुजरते हुए छोटी आंत में पूर्ण रूप से इसका अवशोषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त पट्टिकाणुओं का उत्पादन नियंत्रित होता है। रक्त पट्टिकाणु जो होते हैं ये रक्त का थक्का बनाने में सहायता करते हैं, रक्त का थक्का जमाने में हेल्प करते हैं। सोचिए और बताइए, रक्त पट्टिकाणुओं का उत्पादन नियंत्रित होता है किसके द्वारा होता है? तो इसमें आंसर सही होगा बी, थ्रोम्बोपोइटिन के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉइंट म्यूटेशन होता है। पॉइंट म्यूटेशन क्या होता है बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और पॉइंट म्यूटेशन का नाम बताना है क्या होगा या क्या होता है पॉइंट म्यूटेशन। तो पॉइंट म्यूटेशन में जीन के एक बेस में परिवर्तन होता है, जीन के एक बेस में, इसका मतलब आंसर सही होगा इसमें से बी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एंटीबॉडी में कुल कितनी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं होती हैं? एक एंटीबॉडी है उसमें कुल कितनी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं होंगी? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, एक एंटीबॉडी में कुल चार पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं होती हैं। इम्यूनोग्लोबुलिन का प्रत्येक मॉलिक्यूल वाई आकार का होता है जिसमें चार पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के साथ डाइसल्फाइड बंध के साथ जुड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वाला कोशिकाओं का संबंध है श्वसन से, उत्सर्जन से, पोषण से, पाचन से। सभी लोग जानते होंगे जिन्होंने हमारे संघ वाले lecture देखे हैं, फाइलम जब हम शुरू किए थे lecture में। ज्वाला कोशिकाओं का संबंध किससे है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, उत्सर्जन या एक्सक्रीशन से होता है। और ज्वाला कोशिकाएं प्लेटीहेलमिन्थीस संघ के जंतुओं में पाई जाती हैं, प्लेटीहेलमिन्थीस संघ के जंतुओं में, और इनके माध्यम से एक बड़ी गुहा इसमें पाई जाती है और इसमें फ्लैजिला भी होते हैं और फ्लैजिला के कुछ सिरे आपस में मिल जाते हैं। अगर इसके बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो ज्वाला कोशिकाओं पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्क एक जैव प्रमुख अंग है क्योंकि यह सहायक है। एक जैव प्रमुख अंग है तो यह सहायक है किस कार्य में? पहला दिया गया है शरीर में द्रव के नियमन में, दूसरा है अम्ल क्षार संतुलन के नियमन में, तीसरा है उपापचयी अपशिष्टों के निष्कासन में, और चौथा है इनमें से सभी कार्यों में। आपको बता दें, वृक्क एक जैव प्रमुख अंग होते हैं क्योंकि वह शरीर के द्रव के नियमन, अम्ल क्षार संतुलन के नियमन और उपापचयी अपशिष्टों के निष्कासन में भाग लेते हैं। इसका मतलब आंसर सही होगा इसमें से डी, इनमें से सभी कार्यों में। तो 125 क्वेश्चन पूरे हो गए हैं। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।